DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार, Doordarshan Kisan पर आप सभी का बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं कार्यक्रम विचार विमर्श और मैं हूं आपके साथ पुलकित शुक्ला। शनिवार के दिन घड़ी में जब बजते हैं रात के आठ तो वक्त होता है कार्यक्रम विचार विमर्श का। जी हाँ दोस्तों, हमेशा की तरह एक बार फिर से हम कार्यक्रम विचार विमर्श लेकर आप सबके सामने हाजिर हैं और आज फिर से बात होगी खेती के कुछ नए आयामों के बारे में। विचार विमर्श के इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको खेती किसानी के क्षेत्र में हो रहे नित नए बदलाव, नई जानकारियां, कुछ नई उपलब्धियों के बारे में बताते हैं ताकि आप इन जानकारियों का सही तरीके से इस्तेमाल कर अपनी खेती किसानी में परिवर्तन ला सकें, आप आगे बढ़ सकें, अपनी लागत को कम करके अपने मुनाफे को बढ़ा सकें। हमारे किसान भाई समृद्ध होंगे, हमारे किसान भाई आगे बढ़ेंगे तो हमारा देश भी विकासशील होगा। जी हाँ दोस्तों, तो इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और हर बार की तरह आज हम एक नया विषय लेकर आपके सामने हाजिर हैं जिससे खेती के क्षेत्र में या फिर यूं कहें कि कृषि के क्षेत्र में क्रांति लाना संभव हो गया है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे नए आयामों के बारे में जिसके ज़रिए खेती किसानी में नए बदलाव देखने को मिलेंगे आने वाले समय में। अब कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा पीछे चलना होगा। मैं आप सभी का ध्यान एक तस्वीर की ओर ले जाना चाहता हूं। जब हम देखते हैं कि पहले के समय में जब किसान भाई हल को अपने दो बैलों के साथ जोड़कर खेत में ले जाते थे और उसके बाद पूरा दिन कड़ी मेहनत के बाद पूरे खेत को जोत पाना संभव होता था। धीरे धीरे समय बदला, नई नई तकनीक ईजाद हुई और नई तकनीक की बदौलत ट्रैक्टर का आविष्कार किया गया। ट्रैक्टर के ज़रिए खेती करना शुरू किया गया। फिर धीरे धीरे ट्रैक्टर के साथ नए कृषि यंत्र आने शुरू हुए और धीरे धीरे खेती और बदलती गई, खेती में उत्पादन की क्षमता और बढ़ती गई और परिणाम क्या है वो आज हम सबके सामने है। ऐसे बदलते समय के साथ अगर हम अपने आप को बदलते रहेंगे और तकनीकों को अपनाते रहेंगे, क्योंकि कहा जाता है कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। जैसे जैसे आवश्यकता बढ़ती जाएंगी आविष्कार होते जाएंगे। तमाम बदलाव कृषि के क्षेत्र में हमने काफ़ी समय से देखे और उसके परिणाम सुखद रहे। अब समय एक और बदलाव का है और वो बदलाव है AI। जी हाँ दोस्तों, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए कैसे कृषि के क्षेत्र में क्रांति लाई जा सकती है या फिर कृषि के क्षेत्र को बदला जा सकता है, इसको आज विचार विमर्श के इस कार्यक्रम के माध्यम से हम समझने की कोशिश करेंगे। क्या चुनौतियां हैं, क्या परिणाम लाया जा सकता है, कैसे किसान भाई AI तकनीक का इस्तेमाल कर उनको जो होती समस्याएं हैं उनका समाधान पा सकते हैं, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और आप ये भी देखते होंगे हमारे इस चैनल के माध्यम से कि हमारे दो AI एंकर भी हैं, AI anchor Krish, AI anchor Bhumi, जिनके ज़रिए आपको खेती किसानी से जुड़ी हुई तमाम महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध कराई जाती है और उन जानकारियों का आप लाभ भी लेते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने इस कार्यक्रम की और जानेंगे कि एआई में एआई का कृषि के क्षेत्र में क्या योगदान है, किस तरीके से बदलाव होगा, क्या कुछ संभावना देखने को मिलेंगी और इससे जुड़ी तमाम बातें को जानेंगे। लेकिन उससे पहले सबसे पहले अब आपको उन लोगों से मिलवाते हैं जो इस तमाम चीज़ों के बारे में हम तक जानकारी पहुंचाएंगे और तमाम जो हमारे मन में संशय हैं उनको दूर करेंगे। तो सबसे पहले स्वागत करते हैं डॉक्टर सुदीप मारवा जी का। आपका बहुत स्वागत है सर, आप head division of computer application I C R I S R I से हैं। साथ ही हमारे साथ प्रीति चौधरी जी हैं, मैम आपका भी बहुत स्वागत है, आप फाउंडर हैं and CEO of Harvest Global Systems. इसके साथ ही हमारे साथ प्रदीप गुप्ता जी हैं, सर आपका भी बहुत स्वागत है, आप mentor of AI startups and founder of think tank security and policy initiatives से हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत स्वागत है विचार विमर्श के इस कार्यक्रम में। चर्चा को आगे बढ़ाएं, हम कुछ महत्वपूर्ण बातें आप लोगों से जानें, लेकिन उससे पहले इस विषय से जुड़ी हुई एक खास रिपोर्ट पर आइए दर्शकों नजर डाल लेते हैं।
कंप्यूटर विज्ञान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से मतलब किसी कंप्यूटर, रोबोट या अन्य मशीन द्वारा इंसानों के समान बुद्धिमत्ता के प्रदर्शन से है। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो कृत्रिम बुद्धिमत्ता किसी कंप्यूटर या मशीन द्वारा मानव मस्तिष्क के सामर्थ्य की नकल करने की क्षमता है, जिसमें उदाहरणों और अनुभवों से सीखना, वस्तुओं को पहचानना, भाषा को समझना और प्रतिक्रिया देना, निर्णय लेना, समस्याओं को हल करना और ऐसी ही अन्य क्षमताओं के संयोजन से इंसानों के समान ही कार्य कर पाने की क्षमता आदि शामिल है। वर्तमान में कृत्रिम बुद्धिमत्ता का उपयोग शिक्षा, स्वास्थ्य, अंतरिक्ष, विज्ञान, परिवहन और कृषि जैसे विभिन्न क्षेत्रों में किया जाता है। विशेष रूप से कृषि की बात की जाए तो पारंपरिक खेती में हाथ से की जाने वाली विभिन्न प्रक्रियाएं शामिल हैं, लेकिन एआई मॉडल को लागू करने के इस संबंध में कई फायदे हो सकते हैं। जलवायु की स्थिति में बदलाव और बढ़ते प्रदूषण के साथ किसानों के लिए बीज बोने का सही समय निर्धारित करना मुश्किल होता है, लेकिन एआई की मदद से किसान मौसम की भविष्यवाणी का उपयोग करके सही स्थिति का विश्लेषण कर सकते हैं। AI, machine learning, in ground sensor और रियल टाइम वीडियो विश्लेषण पैदावार में सुधार कर सकते हैं। सुरक्षा कृषि प्रबंधन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। आमतौर से पशु पक्षियों से फसल को बचाने के लिए किसान खेतों में मचान बनाकर निगरानी करते हैं, लेकिन अब फसलों को बचाने के लिए एआई और एमएल जैसी तकनीक का इस्तेमाल किया जाने लगा है। इससे real time video feed monitoring प्रणाली के जरिए तुरंत अलर्ट हासिल किया जा सकता है। कृषि में ज्यादा सटीकता लाने के लिए पौधों में रोग, कीटों और पोषण की कमी आदि का पता लगाने के लिए कृषि एआई तकनीकों का उपयोग किया जाता है।
ये प्रक्रिया कृषि में विषाक्त पदार्थों के अनावश्यक उपयोग को सीमित करने में मदद करती है। इतना ही नहीं, एआई के साथ कृषि डेटा का प्रबंधन कई तरह से फायदेमंद हो सकता है। एआई पौधों के विकास डेटा का उपयोग उन फसलों पर सलाह देने के लिए करता है जो चरम मौसम, रोग या हानिकारक कीटों के प्रति ज्यादा संवेदनशील हैं। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि कृषि में एआई का उपयोग और इसकी भूमिका आने वाले समय में काफी महत्वपूर्ण साबित होने वाली है।
तो इस रिपोर्ट में हमने कुछ बारीक बातें समझने की कोशिश की। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, ज़मीनी स्तर पर इन बातों का क्या महत्व है उसको जानते हैं। सबसे पहले डॉक्टर सुदीप मारवा जी का रुख करते हैं। सुदीप जी, अगर हम समझें कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, हमारे किसान भाई शुरू से लेकर जब तक वो किसानी करते हैं तब तक सिर्फ फसलों में अपने आप को बिजी रखते हैं। खेत, फसल, खरपतवार नियंत्रण, उर्वरकों का प्रयोग, इसके अलावा उनको शायद ही आ, बाकी दुनिया की खबर होती है होगी। लेकिन अगर उन किसानों के नज़रिए से मैं आपसे जानना चाहूँ जिन किसानों के लिए पहली बार ये शब्द इंट्रोड्यूस हो रहा होगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो सबसे पहले हमारे किसान भाइयों को थोड़ा सा आसान भाषा में ये समझाइए कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है क्या, ये एआई क्या है।
सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद देता हूँ कि आपने मुझे इस कार्यक्रम में आमंत्रित किया। जैसा कि आपने बोला एआई, हिंदी में कृत्रिम बुद्धिमत्ता बोलते हैं, और अगर इस शब्द को ही ध्यान से दोबारा पढ़ें तो आर्टिफिशियल मतलब कृत्रिम, मतलब मान मानव द्वारा बनाया गया, और बुद्धिमत्ता को हम सब समझते हैं इंटेलिजेंस।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
अब हर इंसान में इंटेलिजेंस होती है, उसको हम अलग-अलग डिग्री में सोच सकते हैं कि कोई इंसान जो है ज़्यादा इंटेलिजेंट है, कोई कम है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर हम मशीन को चाहें कि एक मशीन या एक कंप्यूटर प्रोग्राम या एक आपका मोबाइल फ़ोन में जो एप्लीकेशन है वो इस एआई को यूज़ करे और कुछ कार्य जो हमारे मुश्किल होते हैं या जिसमें हमें हमारे एक्सपर्ट्स की ज़रूरत होती है वो ज़रूरत ना पड़े और सीधा मशीन ही उसका आंसर दे दे, तो उसको हम एक आसान भाषा में समझ सकते हैं कि किसान भाई जो है एआई यूज़ करके या एआई बेस्ड एप्लीकेशन यूज़ करके अपना काम सरल कर सकते हैं।
हम्म। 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 जी। हम्म। बिल्कुल।
सो एआई को इसी तरीके से देखना है कि एआई अपने में अकेले में कुछ नहीं है।
हम्म।
एआई के जो फंडामेंटल्स हैं, जो उसके मूलभूत आधार हैं, उसको हम किसी एक मोबाइल एप्लीकेशन में या एक मशीन के अंदर, चाहे वो रोबोटिक्स की बात करें या ट्रैक्टर के साथ लगने वाला कोई और इक्विपमेंट हो या ट्रैक्टर को ही हम स्वचालित बना दें।
हम्म। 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 हम्म।
जैसा भी आपने शुरू में भूमिका में बताया कि भाई पहले बैल के साथ हल जोत जो हल के साथ जुताई होती थी, अब बहुत जगह पे जो है ट्रैक्टर यूज़ होता है और ट्रैक्टर लेकिन एक मानव चलाता है, किसान चलाते हैं हमारे भाई।
जुताई होती थी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
बट अगर एआई को लेके चलेंगे तो आगे जाके ये हो सकता है कि ट्रैक्टर भी अपने आप चले, आपको खाली उसके अंदर एक पाथ फीड करना हो, आपको उसको बताना हो कि खेत में कहाँ कहाँ जुताई करनी है, और क्योंकि खेत अगर एक किसान का है तो वो वही रहेगा, तो एक बार उसके अंदर प्रोग्राम में फिट कर दिया कि भाई इस रास्ते से आपको जुताई करनी है किसान खेत के अंदर, तो वो अपने आप ही कर देगा।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म। हम्म।
ये अभी संभव कुछ देशों में हो रहा है, लेकिन आने वाले दो चार पाँच साल में, दस साल में हम देखेंगे कि ये भी एक आम बात हो जाएगी।
बिल्कुल। हम्म।
तो बहुत सारे और एप्लीकेशंस हैं, जैसे हम बताएंगे कि कैसे एआई को यूज़ करके जो किसान भाइयों को सबसे इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम्स होती हैं, जिनके कारण वो बहुत परेशान होते हैं, कई बार कई बार पूरी फसल बर्बाद हो जाती है।
हम्म।
जैसे आपके यहाँ पे कोई डिजीज़ आ गई या कोई ऐसा पेस्ट आ गया जो पूरी आधी फसल को या पूरी फसल को बर्बाद कर रहा है, तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जल्दी से जल्दी उसको पहचानना कि कौन सी बीमारी है या कौन सा पेस्ट है या कौन सा इंसेक्ट है जो आपकी फसल को ख़राब कर रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आपने वो काम कर लिया जल्दी से जल्दी लगते ही, तो आप अपनी फसल को बचा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये काम भी जो हमारी मोबाइल एप्लीकेशंस है, जो एआई बेस्ड है, वो कर सकती हैं।
जी।
तो अब ये ज़रूरत नहीं है कि आप उस पौधे को निकाल के कृषि वैज्ञानिक के पास लेके जाएं, जो ऑल्दो वो भी हम समस्याएं सरकार ने बहुत अधिकतर सॉल्व करने की कोशिश करी है, क्योंकि हर डिस्ट्रिक्ट में एक कृषि विज्ञान केंद्र है और हमारे यहाँ पे ऑलमोस्ट पचहत्तर कृषि विश्वविद्यालय हैं, एक सौ तेरह आई सी आर के संस्थान हैं।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म।
आप वो चीज़ लेके जा सकते हैं, लेकिन हर जगह पे हर टाइम पे ज़रूरी नहीं है कि वो एक्सपर्ट अवेलेबल हो जिसकी किसान को प्रॉब्लम आ रही है।
जी। हम्म।
तो वो सब चीज़ों से एआई जो है ज़रूर हेल्प कर सकता है, क्योंकि एआई के अंदर पहले ही हम एक्सपर्ट्स से ही, जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं, कृषि वैज्ञानिक हैं, उनसे पूछ के, उनसे समझ के वो सारी नॉलेज, वो सारा ज्ञान जो है उस एप्लीकेशन में डाल देते हैं।
हम्म।
और फिर उसके ऊपर जो आज की डेट में हम बोलते हैं डीप लर्निंग बेस्ड एल्गोरिथम्स, उसको यूज़ करके हम ऑटोमेटिकली वो डिजीज़ को आइडेंटिफाई कर पाते हैं।
हम्म।
और जब एक बार डिजीज़ आइडेंटिफाई हो जाती है तो बहुत आसान होता है, क्योंकि हमें पता होता है कि जो डिजीज़ है उसका उपचार क्या है, उसका रोकथाम क्या है, तो वो बताया जा सकता है और फिर किसान भाई उसको लगा के अपना खेत में अपनी फसल को बचा सकते हैं।
जी। हम्म।
तो ये एक सिंपल सा उदाहरण है।
जी।
बाकी एआई हर फील्ड में अभी यूज़ होगी।
बिल्कुल।
हाँ, डॉक्टर सुदीप जी, जितना मैं आपकी बातों को समझ पाया या फिर मैं अपने किसान भाइयों को समझा पाऊँ, कुल मिलाकर अगर हम ये कहें कि जैसे हम मान लीजिए हम टीवी के आगे बैठे हैं तो रिमोट हमारा एआई है और उसको हमें बटन दबा के कमांड देना है कि चैनल बदल दीजिए, आवाज़ बढ़ा दीजिए या आवाज़ कम कर दीजिए। एआई भी ठीक उसी प्रकार से काम करेगा, आपको कमांड देनी होगी या आपको जो रिक्वायरमेंट है आप उस पर बताइए और वो आपकी समस्या का समाधान कर देगा।
बिल्कुल।
जी।
तो इसी एग्जांपल को अगर देखूं तो नॉर्मली आप क्या करते थे कि रिमोट में चैनल का नंबर डालते थे और फिर टीवी पे वो चैनल आ जाता था।
जी। जी। जी।
बट अगर इसी में एआई लगाएंगे तो आपको बटन दबाने की ज़रूरत नहीं है, आप खाली मुंह से बोलेंगे कि चैनल नंबर चार आ, कोई पर्टिकुलर नंबर, या आप उसका नाम बोल देंगे कि DD Kisan लगाया जाए, तो जो आपके रिमोट में एआई फंक्शन है वो आपकी भाषा को समझ के उसको कन्वर्ट करके टीवी में वही चैनल लगा देगा।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये तो सिंपल मैंने इसी में बताया कि एक विदाउट एआई और विद एआई का क्या फ़र्क हो जाएगा।
जी। जी, तो आप इस उदाहरण को उदाहरण के रूप में लीजिए, आप रिमोट उठा के चैनल को मत बदलिएगा क्योंकि बहुत कुछ और भी खास जानकारी एआई के बारे में हम आपको बताएंगे, तो चैनल के साथ बने रहिए और जानकारियों का लाभ लेते रहिए। आगे बढ़ते हैं, हमारे साथ प्रदीप गुप्ता जी हैं। प्रदीप गुप्ता जी, जितना हम समझ पाए डॉक्टर मारवा जी ने बताया कि एआई के ज़रिए खेती किसानी के क्षेत्र में ये चीज़ें संभव हैं। मौजूदा समय में जिस तरीके से हम देख रहे हैं जो हमारे किसान की परिस्थितियां हैं, जिस तरीके से किसानों के पास ज़मीन की होल्डिंग्स हैं, क्या अभी आपको लगता है कि उन किसानों को एआई की ज़्यादा ज़रूरत है इन कंपैरिजन टू इसके अलावा उनके पास और मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध हों तो ज़्यादा किसान बेहतर कर सकते सकते हैं?
धन्यवाद पुलकित जी हमको आमंत्रित करने के लिए आज के इस विचार विमर्श में।
हम्म।
जो आपका प्रश्न है, हमारे कंट्री में लैंड होल्डिंग बड़ी छोटी है as compare to Central Asian या अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में जहाँ पे मीलों लंबे खेत होते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो हमको जो किसान हैं छोटे सीरियल क्रॉप में या आप कैश क्रॉप वाले देख लें, तो हमको उनको ज़्यादातर सर्विसेज मोड में देना सर्विसेज ठीक रहेगा, रादर कि वो खुद वो एआई बेस्ड इक्विपमेंट या गैजेट खरीदें।
हम्म। हम्म।
उसमें बहुत सारी संस्थाएं हैं जो आपको इमेजरीज हैं या वेदर प्रिडिक्शन के एडवाइजरी देते हैं, वो कुछ पैसे चार्ज करके किसानों से और उनको वो उस क्रॉप के लिए क्या-क्या करना है वो डेटा इंफॉर्मेशन उनको देते हैं।
हम्म। हम्म।
अब उसमें जो वो सर्विसेज वाली एजेंसीज हैं वो उनसे अपने लेवल पे वो कई किस एरिया के हिसाब से वो डेटा इकट्ठा करते हैं और वो सर्विसेज जो एक्चुअली एआई टूल्स के थ्रू देते हैं वो खुद इकट्ठा करके और इनको बेचते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये एक तरीका है जिससे किसान फ़ायदा उठा सकते हैं।
हम्म।
सर्टनली छोटे खेतों में हमको अगर उपज ज़्यादा करनी है, जैसे कि 2050 तक दुनिया की जो जनसंख्या है करीब करीब 10 बिलियन हो जाएगी, यानी कि 1000 करोड़ हो जाएगी।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
लैंड जो है उपज वाला वो सिर्फ 4% बढ़ेगा।
बिल्कुल।
तो कैसे करेंगे? आपको उतने ही लैंड में ज़्यादा प्रोडक्टिविटी करनी है। तो हमारे छोटे, हाँ।
और ये जो 4% बढ़ेगा डॉक्टर साहब, आपसे ये भी जान, ये 4% पूरी दुनिया में बढ़ेगा या सिर्फ भारत में बढ़ेगा, इसको भी स्पेसिफाई कीजिए।
नहीं, पूरी पूरी दुनिया में।
जी।
तो हमारे भारत में तो बहुत कम है, तो हम कैसे करेंगे?
हम्म।
तो जितना खेत छोटे खेत हैं किसानों के पास, उसी में हमको उपज ज़्यादा करनी है, तो उसमें हमको ज़्यादा एफिशिएंसी लेके आनी है, प्रोडक्टिविटी इम्प्रूव करनी है।
हम्म। हम्म।
तो अब हमारे पास यही एक ऑप्शन है कि हम इस तरह के जो टूल्स हैं, इस तरह के जो इंटरवेंशंस हैं, ये करके हम उपज बढ़ा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और उपज का तो एक है, वेस्टेज भी कम कर सकते हैं, जैसा मारवा साहब ने बताया, हम उसमें पेस्ट कंट्रोल भी कर सकते हैं।
हम्म।
तो इस तरह से, और यही नहीं, आपका इसके पैदावार होने के बाद उसको मार्केट तक ले जाना है, तो कैसे जल्दी ले जाएंगे, कितने हमारे ऑप्टिमम रेट मिलेंगे, ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें कर सकते हैं।
हम्म। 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 जी।
तो ये एक फील्ड है जिसमें हम लोग अब फोकस करेंगे और इसके अलावा कोई चारा भी नहीं है।
हम्म।
हाँ, ये ज़रूर है कि इसको करने में सरकार भी कर रही है, स्टार्टअप भी कर रहे हैं, गवर्नमेंट कंपनियां भी कर रही हैं, बट सब लोग मिल के कर रहे हैं, बट कितना टाइम लगेगा ये ज़रा देखना है।
जी। जी।
ये यही एक ऑप्शन है जिससे हम लोग अपने उपज बढ़ा सकते हैं।
जी। प्रीति जी का रुख करते हैं। प्रीति जी, आज जिस तरीके से यहाँ पर हमें प्रदीप जी ने बताया कि जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और आने वाले समय में दस बिलियन जनसंख्या पहुँच जाएगी, चार परसेंट की ज़मीन की बढ़ोतरी होगी, होल्डिंग्स दिन ब दिन कम होती जा रही हैं। तो क्या सिर्फ इन चीज़ों को मद्देनज़र देखते हुए एआई का आविष्कार किया गया है या एआई को कृषि के क्षेत्र में लाया जा रहा है? आपके नज़रिए से एआई की ज़रूरत कृषि के क्षेत्र में इस समय ज़्यादा ज़रूरत है या पहले आ जाना चाहिए, या फिर अभी और किसान भाइयों को इवॉल्व होने की ज़रूरत है एआई के लिए?
Thank you Pulkit ji and धन्यवाद आपका मेरे को इस प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए। तो पॉपुलेशन इंक्रीमेंट एक फैक्टर है, बाकी सारे फैक्टर्स हैं इसमें जो इन्फ्लुएंस करते हैं बेसिकली टेक्नोलॉजी अडॉप्शन को।
जी।
सो पॉपुलेशन के साथ साथ इंडिया की क्या प्रोमिनेंस है ग्लोबल फूड सिक्योरिटी में, इंडिया कितना वेल पोजीशनड है ग्लोबल फूड सिक्योरिटी या फूड प्रोडक्शन के कंट्रीब्यूशन में।
जी।
सो, बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट you know positioning है इंडिया की in terms of global food security management या फूड प्रोडक्शन।
हम्म।
सो ये बाकी सारी चीज़ें अगर मद्देनज़र रखें हम लोग तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन की। और जिस हिसाब से हमारा you know cultivable land है which is like 160 million hectare, so उसको दिन पे दिन देखें हम एक मूवमेंट, मास मूवमेंट हो रहा है। जो जो पॉपुलेशन का you know percentage पहले एग्रीकल्चर और अलाइड एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व था वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है, लेबर की अवेलेबिलिटी कम होती जा रही है, राइट।
हम्म।
सो पॉपुलेशन मूवमेंट है, लोग employment you know urban employment की तरफ जा रहे हैं, सोफिस्टिकेटेड इंडस्ट्रीज़ में जा रहे हैं, वो सारी चीज़ें हैं। प्लस अब हम वो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि हल से जुताई हो रही है, वो चीज़ वर्सेस जो टेक्नोलॉजी जो इंटरवेंशन या टेक्नोलॉजी जो इम्प्रूवमेंट्स ला सकती है, वो सारी चीज़ें एक एक बहुत ही ज़्यादा you know contribute करती हैं पूरे टेक्नोलॉजिकल अडॉप्शन को या इंटरवेंशन को।
जी।
दैट इज़ वाई गवर्नमेंट का इतना बड़ा फोकस है और startups government you know government का it is like a combined effort of all the stakeholders. Government अपनी तरफ से पुश कर रही है, गवर्नमेंट स्टार्टअप्स को पुश कर रही है, which is like indirect push again कि फार्मिंग में इंप्रूवमेंट हो, फार्मिंग प्रैक्टिसेस में इंप्रूवमेंट हो। सो, ये सारी चीज़ें अगर हम देखें जिस हिसाब से ये होलिस्टिक जो अप्रोच गवर्नमेंट ने एक एज अ कंट्री हम लोग ने अडॉप्ट करी है, वो बहुत हद तक कैटलाइज कर रही है ये पूरा चेंज, वो पूरा adoption of technology.
हम्म। जी। Hmm.
So apart from population, India's you know positioning in terms of global food production, India's positioning in terms of you know ensuring food security, you know food for all.
hmm. hmm. Hmm.
So ये सारे फैक्टर्स हैं जो टेक्नोलॉजी का अडॉप्शन एक तरह से इन्फ्लुएंस करते हैं और रादर you know mandate करते हैं। और कितना फास्ट इसका अडॉप्शन हो रहा है, हमारी क्या पोजीशनिंग है। आई थिंक आज की डेट में हमारी पोजीशनिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बिकॉज जैसा कि डॉक्टर मारवा ने बताया, हमारे केस you know कृषि विज्ञान केंद्र जितने भी जितने भी के वी केज हैं, जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, हर डिस्ट्रिक्ट में के वी के है, उसके माध्यम से ये इंटेलिजेंस पहुंचाई जा रही है।
हम्म।
सो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जब किसान का इंटरेक्शन के वी केज के साथ बहुत ज़्यादा रेगुलर है, आईकार इंस्टीट्यूट्स के साथ बहुत ज़्यादा रेगुलर है, और अभी अभी धीरे धीरे अडॉप्शन हो रहा है।
हम्म।
स्पेसिफिकली क्रॉप इंश्योरेंस का जो you know ऑनसेट हुआ है, जो आगाज़ हुआ है, जो अडॉप्शन हुआ है, के सी सीज़ का जो अडॉप्शन हुआ है। अगर आप शुगर केन का पेमेंट देखें तो अभी वो you know पहले बहुत मैनुअल होता था, अभी वो पूरा का पूरा डिजिटाइज हो गया है।
जी।
सो, ये you know आई हम एआई को आइसोलेशन में नहीं रख सकते। एआई को कहीं ना कहीं हमारे को इन सारी चीज़ों से कनेक्ट करना होगा, बिकॉज अल्टीमेटली ये सारे ही टेक्नोलॉजिकल इनिशिएटिव्स हैं। सो, बहुत फास्ट अडॉप्शन है देखा जाए तो, एफ पी ओज़ के माध्यम से देख लें आप, कोऑपरेटिव्स के माध्यम से देख लें आप, के वी केज़ के माध्यम से देख लें। सो अडॉप्शन रेट बहुत हाई है, वो कैटलाइज हो रहा है, वो कहीं ना कहीं you know channelise हो रहा है हमारा जो इंस्टीट्यूशनल इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमने एज अ कंट्री बिल्ड किया है, प्लस जो हम धीरे धीरे बिल्ड कर रहे हैं स्टार्टअप्स के माध्यम से, आईकार के इंस्टीट्यूट you know branches के माध्यम से। So I believe in terms of कि हमारा you know as a country क्या पोजीशनिंग है और हम किस हद तक कंट्रीब्यूट कर रहे हैं globally in terms of food security, और हमारा you know overall adoption क्या है। लैंड होल्डिंग भले भले ही हमारी you know कम हो, बट जिस हिसाब से एक थिंक टैंक ऑर्गेनाइजेशंस इस टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन में अपना कंट्रीब्यूशन दे रही हैं। अभी हम कुछ दिन पहले I S R O ISRO के एक वर्कशॉप में थे, सौ करके एक वर्कशॉप है which is like space adoption, space application adoption workshop.
हम्म।
Agriculture में किस हिसाब से स्पेशल डेटा कैटलाइज कर रहा है you know technological intervention को के अडॉप्शन को।
हम्म।
सो, अभी क्या हमारा रेजोल्यूशन जिससे कि हम वो लैंड होल्डिंग का जो चैलेंज है, you know one one hectare पर किसान और लेट्स से वन एकड़ पर किसान, वहाँ पे हमारे को ज़रूरत है हाई रेजोल्यूशन सैटेलाइट डेटा की।
हम्म।
सो I believe ये end to end facilitation think tank organisation से लेकर और फार्मर के लेवल तक you know के वी केस के थ्रू जो you know channelise हो रहा है, जो वो प्रोपोगेट हो रहा है, so which is well setup, which is there. So काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं जो इसको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। In sum total I believe you know हमारी प्रोग्रेस बहुत सिग्निफिकेंट है, अडॉप्शन बहुत सिग्निफिकेंट है और उसका जो रिटर्न हमारे को देखने को मिल रहा है वो भी बहुत सिग्निफिकेंट है। So you know very very stupendous as a startup if I feel. चार साल की जो हमारी जर्नी रही है, you know we started off with ICAR कि एआई का या टेक्नोलॉजी का क्या अडॉप्शन है, किस माध्यम से हम इसको कैटलाइज कर सकते हैं, फार्मर को कैसे एजुकेट कर सकते हैं, उसके I mean वो जर्नी से लेकर आज जो हम you know we are sitting with the ISROs and PRLs of the of the of the country. So I think जो एक होलिस्टिक you know movement है या होलिस्टिक अप्रोच है, एंड you know हर कोई यहाँ पे जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, अब you know ये मानना बहुत हमारा थोड़ा सा साइलोज में हो जाएगा कि बस आईकार या के वी केज you know agriculture में टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन को लीड कर रहे हैं। यहाँ पे in fact organisations like ISRO and PRLs are coming forward to basically you know contribute technological adoption को और चैनल्स जो उसको प्रोपगेट या जो उसको फैसिलिटेट कर सकें।
जी।
सो, बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशनिंग है अडॉप्शन के टर्म्स में भी और फार्मर की अंडरस्टैंडिंग के टर्म्स में भी, उसको एजुकेट हम कैसे कर रहे हैं, and in terms of you know population versus global food security उसके टर्म्स में भी।
जी, तो ये बहुत महत्वपूर्ण बात प्रीति जी ने भी बताई है।
थैंक यू.
लेकिन जब बात टेक्नोलॉजी अडॉप्शन को लेकर आती है, इसमें भी कुछ खास पहलू हैं, कुछ बहुत महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिस पर हम बात करेंगे और समझेंगे कि किस तरीके से हमारे किसान भाई टेक्नोलॉजी अडॉप्शन की जब बात आती है तो उसमें कितने किसान सजग हैं और कितने किसान तक अभी तक वो सुविधाएं नहीं पहुंच पा रही हैं, इसको भी समझेंगे। लेकिन उससे पहले यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, बने रहें आप, देखते रहें कार्यक्रम विचार विमर्श।
सर आपका केवाईसी अपडेट करना है, नहीं तो अकाउंट और एटीएम कार्ड ब्लॉक हो जाएगा।
सावधान, सावधान।
ढाई करोड़ का इनाम मुझे। देखिए, अनजाने कॉल्स, फर्जी ईमेल्स, लिंक्स और जाली ऐप से अपना पिन, ओटीपी, पासवर्ड कभी भी किसी के साथ शेयर न करें। आप रहेंगे सावधान तो नहीं होगा नुकसान। आरबीआई कहता है, जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं कार्यक्रम विचार विमर्श और बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर आज हम चर्चा कर रहे हैं। खेती किसानी के क्षेत्र में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कितना बड़ा बदलाव साबित हो सकता है, इसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। डॉक्टर सुदीप जी का फिर से रुख करते हैं। डॉक्टर सुदीप जी, बात हम कर रहे थे टेक्नोलॉजी एडॉप्शन को लेकर। आपको लग रहा है कि किसान अभी हमारा उतना समृद्ध है या उतना संपन्न है कि एआई जैसी टेक्नोलॉजी को वो अडॉप्ट कर सकता है? क्योंकि दूरगामी क्षेत्र में आज भी कई किसान ऐसे हैं जिनके पास प्रॉपर इरिगेशन की फैसिलिटीज़ नहीं है, प्रॉपर टूल्स एंड टेक्निक्स नहीं होती हैं, वो कृषि यंत्रों के अभाव में भी आज भी खेती कर रहे हैं, कई कृषि जानकारियों के अभाव में खेती कर रहे हैं। तो ऐसे समय में जैसे मैंने सवाल पहले भी किया था कि उन किसानों तक एआई कैसे पहुंचाएंगे हम और उनको कैसे आप समझाएंगे कि पहले आप ट्रैक्टर का यूज़ करना छोड़ दीजिए, आप ट्रैक्टर मत लीजिए, आप ये मत लीजिए, पहले आप एआई इस्तेमाल कर लीजिए, क्योंकि ये बहुत बड़ी चुनौती के रूप में निकल कर आएगा।
आ, ये सवाल जो है कि टेक्नोलॉजी अडॉप्शन और कैसे एआई का अडॉप्शन होगा, तो सबसे पहले तो जैसे मैंने पहले बताया था कि एआई अपने में अलग से कुछ एकदम नया चीज़ नहीं आपको दिखेगी।
हम्म। जी।
जब आप किसान देखेगा किसी चीज़ का समाधान ढूंढने का, किसी प्रॉब्लम का, तो जैसे आपने बोला कि पहले बैल से जो है खेत को जोतते थे, फिर ट्रैक्टर आ गया, तो अभी भी उसको ट्रैक्टर ही दिखेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
सिवाय फ़र्क क्या आ सकता है आगे जाके, जैसे मैंने पहले एग्जांपल में बताया था कि तब किसान को खुद चलाना पड़ता था, अब ट्रैक्टर खुद चल जाएगा।
हम्म।
ठीक है, तो ये तो एक दूर का है थोड़ा सा, लेकिन पहले अभी भी आप जो है मोबाइल फ़ोन बड़ा आसानी से यूज़ करते हैं।
हम्म।
सारे किसान भाई या हमारे बहुत सारे लोग फीचर फ़ोन यूज़ करते हैं, नहीं तो स्मार्टफोन यूज़ करते हैं। अब स्मार्टफोन की अवेलेबिलिटी बहुत बढ़ गई है, तो स्मार्टफोन मैक्सिमम लोग एक दूसरे से बात करने के लिए करते हैं, बच्चे गेम्स खेलने के लिए भी करते हैं, और आजकल वीडियो चैट्स और बाकी सारे तरीके से लिए भी करते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
अब उसी मोबाइल फ़ोन में अगर आपको एक एप्लीकेशन मिलती है जिस पे आप एक फ़ोटो खींचते हैं अपने खेत में किसी पर्टिकुलर पौधे की जिसके ऊपर डिजीज़ लगी है, और उसको अपलोड कर देते हैं, और वो आपको बता देता है कि इस पर्टिकुलर डिजीज़ से ये पर्टिकुलर खेत में दिक्कत है और उसका ये उपचार है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो मेरे को नहीं लगता कि इसमें कुछ बहुत बदलाव आया किसान को उसको यूज़ करने के लिए।
हम्म।
वो पहले से ही मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहा था, वो पहले से ही फ़ोटो खींच के अपने दोस्तों को भेज रहा था, अब खाली उसको एक एप्लीकेशन में उसको यूज़ करना है।
बिल्कुल। हम्म।
तो एआई जो है बैकग्राउंड में काम करती है, तो उसको फ्रंट में तो एक एप्लीकेशन ही दिखेगी जो सिंपल एप्लीकेशन है, और बल्कि एआई की मदद से जो कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशन होती थी वो भी सिंपल हो जाती है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
मैं इसमें दोबारा इसी का एक उदाहरण दूंगा।
हम्म।
लगभग पंद्रह वर्ष पहले हमने एक सिस्टम बनाया था जिसको हम खाली कंप्यूटर के थ्रू किसानों के थ्रू बता सकते थे, वेबसाइट के थ्रू बता सकते थे।
जी। हम्म।
उस टाइम पे हम अगर एक पर्टिकुलर डिजीज़ को आइडेंटिफाई करना होता था तो हम किसान से चार पांच क्वेश्चन जो है वेबसाइट के माध्यम से पूछा जाता था, वो भी अपने आप चलता था, स्वचालित होता था।
हम्म। हम्म।
लेकिन सबसे पहले अब किसान से पूछा जा जाता कि आपकी कौन सी क्रॉप है, वो बता देता था कि मैं मान लो चावल धान उगा रहा हूँ या गेहूँ उगा रहा हूँ।
हम्म।
उसके बाद पूछा जाता था कि आपके खेत में जो है पौध इस टाइम पे कितनी बड़ी है, उसकी कितनी उम्र हो गई है, तो क्या बोलते थे कि भाई दस दिन की है, बीस दिन की है, पचास दिन की है।
हम्म। हम्म।
फिर पूछते थे हम उससे कि कौन से पौधे के किस पार्ट में बीमारी लगी है।
हम्म।
फिर हम उस पौधे में कि आपके तने में है, पत्ती में है, टॉप ऑफ the leave है या फ्रूट में है। फिर एक क्वेश्चन पूछते थे कि एक सिम्टम दिखाते थे उसके बेसिस के ऊपर कि ये देखिए 25 फ़ोटो दिखा दी, अब आप उन 25 फ़ोटो में से पहचानिए कि कौन सी फ़ोटो आपके सिमिलरली आपके उसमें है।
बिल्कुल।
और फिर उसमें से एक फ़ोटो वो चुनता था कि जो मेरा मैक्सिमम मैच हो रहा है, उसमें भी बहुत सारी दिक्कतें थी कि वो किसान जो अपने खेत में देख रहा है और जो यहाँ देखेगा वो कितने अच्छे ढंग से उसको मैच कर सकता है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर एक और फाइनल सिम्टम दिखाते थे, फिर बीमारी का पहचान होता था।
जी।
ये एक बेसिक, इसमें भी एक बेसिक लेवल की एआई लगती थी, लेकिन अब इसको कितना आसान कर दिया है कि आप फ़ोटो खींचो, भेजो और आपको बीच के कोई क्वेश्चंस नहीं बता रहे, कोई सिम्टम नहीं बताना, बस सीधा आपको डिजीज़ के आइडेंटिफिकेशन हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो इतना फ़र्क आ जाएगा, इसमें इस्तेमाल करना भी आसान हो गया किसान के लिए और इसकी उपयोगिता भी बढ़ गई।
जी। हम्म।
और जो बीच में मिसमैच आ सकता था कि किसान ने क्या देखा और क्या स्क्रीन पे दिख रहा है, उसमें भी मिसमैच था, तो वो भी कम हो गया। तो ऐसी एक एप्लीकेशन जो हमारे संस्थान ने बनाई है, भारतीय कृषि सांख्यिकी अनुसंधान संस्थान, A I DISC, artificial intelligence based disease identification system for crops.
hmm. हम्म।
ये एप्लीकेशन आज की डेट में 22 क्रॉप्स के अंदर 50 डिजीज़ को पहचान लेती है, लगभग 50 से ज़्यादा, और लगभग 40 जो है इंसेक्ट पेस्ट को आइडेंटिफाई करती है 8 क्रॉप्स के अंदर।
जी। जी।
तो इसका इस्तेमाल करके किसान भाई जो है अपनी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ले सकते हैं जो डिजीज़ और पेस्ट है उन क्रॉप्स के अंदर। अब धीरे धीरे हमारा लक्ष्य क्या है कि इसको सारी क्रॉप्स पे लेके जाएं, सारी बीमारियों पे लेके जाएं, सारे जितने भी नुकसान देने वाले हमारे पेस्ट है उसकी आइडेंटिफिकेशन करें।
जी।
तो एक ये बहुत लंबा काम है, बस शुरुआत हो चुकी है, इसके अच्छे परिणाम आ रहे हैं, इससे फ़ायदा हो रहा है।
हम्म। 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 जी। जी। हम्म।
तो इस तरह इस तरीके से बोल सकते हैं कि एआई अभी काम करना शुरू कर चुकी है और आने वाले समय में और बेहतर करेगी।
हम्म। जी। सुदीप जी, आपने बहुत बढ़िया उदाहरण दिया और जिस तरह से आपने बताया कि पहले भी एक लोअर लेवल एआई की तरह काम होता था, तो हम ये मान के चलें कि अब उस एआई का एडवांस लेवल इस्तेमाल किया जा रहा है, या फिर ये भी कहें कि एआई अपडेट हो चुका है और उस अपडेट वर्जन को किसानों की सेवा में लाया जा रहा है। दूसरा, आपने कहा कि पचास बाईस क्रॉप्स को आपने इन्वॉल्व किया है और पचास बीमारियों को वो यहाँ पर जांच सकता है। जब आपने जांचने की बात कही, क्या आप ये बात कह सकते हैं कि जो ये एप्लीकेशन है या जो भी वो समाधान बताएगा या वही जांच के जो रिजल्ट्स निकाल रहा है वो 100% बिल्कुल सही जानकारी देगा? क्योंकि गुंजाइश कहीं ना कहीं आप देखते हैं किसी भी चीज़ में गुंजाइश गुंजाइश देखने को मिलती है, तो इस स्थिति में क्या आप ये कह सकते हैं कि 100% वो सही समाधान बताएगा?
बिल्कुल नहीं, मैं मैं यही बोलना चाहूँगा कि आज की डेट में जो हम लगभग पिछले चार पाँच वर्ष से इस पे कार्य कर रहे थे, अनुसंधान कर रहे थे और इसमें जो अभी हमारा एक्यूरेसी का लेवल है वो ऑलमोस्ट 90 परसेंट है, तो अभी भी 10 परसेंट की गुंजाइश है।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
इसके साथ साथ एक चीज़ और ध्यान में रखने वाली है कि चाहे वो पेस्ट हो चाहे वो बीमारियां हों, वो भी अपना रूप बदलती रहती है, सिम्टम्स चेंज होते रहते हैं, नई बीमारियां आती रहती हैं, तो वो उसको भी साथ साथ दोबारा इसको लिए प्रोग्राम करना, दोबारा एआई के अंदर उसको समावेश करना ज़रूरी है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश ज़रूर है और वो, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि 90 प्रतिशत भी अगर हम कर पाते हैं तो ये एक बहुत बड़ा नंबर है।
हम्म।
तो जब हम नहीं कर पाते हैं, जब एप्लीकेशन नहीं बता पाती है, तो वो साफ बता देती है कि हम इस पर्टिकुलर डिजीज़ को आइडेंटिफाई करने में सक्षम नहीं है, तब आप जो है किसी कृषि वैज्ञानिक या किसी और तरीके से इसको पता कीजिए।
जी। हम्म। जी।
तो जब हमारा कॉन्फिडेंस लेवल एप्लीकेशन के अंदर काफ़ी हाई होता है, अबव 95 97% होता है, तभी हम बताते हैं, फाइनली स्क्रीन पे दिखाते हैं कि ये बीमारी है।
हम्म। हम्म। जी।
अदरवाइज़ हम ये बोल देते हैं एप्लीकेशन के अंदर कि अभी ये बीमारी को हम आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं, कृपया आप कृषि विशेषज्ञ से पता कीजिए।
जी। सुदीप जी, साथ में ये भी आपसे जानना चाहेंगे कि क्या पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर हमने इसको इस्तेमाल करके देखा, कहाँ कहाँ इसको इस्तेमाल किया गया, परिणाम स्वरूप क्या कुछ देखने को मिला और आ, हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, आ, बात करें अगर एआई के इस्तेमाल को लेकर कहाँ तक हम पहुँच चुके हैं और कितना अभी आगे पहुँचना बाकी है?
ये हमने अपने जो डिजीज़ आइडेंटिफिकेशन वाला पार्ट है, हमारे जो आईसीआर के संस्थान है और जो हमारे कृषि विश्वविद्यालय है, उन्होंने अपने जो पर्टिकुलर रिसर्च फार्म्स हैं उसमें देखा है और जो उनके आसपास उन्होंने अडॉप्टेड विलेजेस लिए हुए हैं उसमें उन्होंने लगा के देखा है, जिसका ये परिणाम मैंने आपको बताए हैं।
हम्म। हम्म। जी।
बाकी ये जो एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, किसान भाई उसमें उसको इस्तेमाल करके देख सकते हैं, उसमें हमें फीडबैक भी भेज सकते हैं और हम जो नई डिजीज़ की फ़ोटो उसमें अपलोड होती है उससे भी हमें ये भी पता चलता है कि कहाँ कहाँ वो डिजीज़ फैल रही है।
हम्म। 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 जी।
तो अगर हम ये सोचें कि खाली डिजीज़ का पता ना करके अगर हम देखें कि सर्वेलेंस ऑफ द डिजीज़ जो होती है, तो या पेस्ट सर्वेलेंस या डिजीज़ सर्वेलेंस, तो अगर वो एप्लीकेशन आगे चल के मान लो हज़ारों या करोड़ों फार्मर्स यूज़ करेंगे तो एक समय पे कहाँ से ज़्यादा फ़ोटोज़ आ रही हैं, किस क्षेत्र से ज़्यादा फ़ोटो आ रही है, किस डिजीज़ की पर्टिकुलर फ़ोटो ज़्यादा आ रही है, उसका भी जो हमें जानकारी मिल जाएगी और फिर उसके बेसिस के ऊपर और करेक्टिव एक्शंस या कंटीजेंसी प्लान्स जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने सारे के वी केज़ और अपने आई सी आर संस्थान जो हमारे उनके साथ बनाए हुए हैं, तो उसको यूज़ करके आप लगभग एक सोच सकते हैं कि एक फोर वार्निंग टाइप का भी जो एडवाइजरी है वो किसानों को जारी की जा सकती है।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर आपको पता है कि उसी क्षेत्र में 50 फार्मर्स को ये डिजीज़ देखने को मिली है और ये बड़ी जल्दी से कल 50 को मिली थी और आज 75 को मिली है, तो ये सोचा जा सकता है कि बड़ी तेज़ी से फैल रही है।
हम्म। जी। हम्म।
तो बाकी लोग पहले से जानकारी उसकी ले लें, तो उसके लिए मोबाइल एडवाइजरी के थ्रू और चाहे वो एसएमएस एडवाइजरी के थ्रू हम एडवाइजरी भेज सकते हैं।
हम्म।
बट उसका आधार क्या है? उसका आधार ये है कि हमने ये देखा कि एप्लीकेशन में पहले 50 लोगों ने यू उसको बताया कि ये डिजीज़ है, फिर अगले दिन 75 ने बताया, उससे अगले दिन 100 ने बताया।
हम्म। हम्म।
तो इस हिसाब से हमें एक ट्रेंड पता चल रहा है कि उस क्षेत्र में बड़े भयानक तरीके से अगर ये बीमारी फैल रही है तो हमें करेक्टिव एक्शंस लेने हैं।
जी।
तो ये सब संभव हो पाएगा खाली एआई की हेल्प से।
बिल्कुल। जी। सुदीप जी, इसमें एक चीज़ और भी आपसे जो आ, मैं पूछना चाहता हूँ, आपने कहा डिजीज़ को हम रेक्टिफाई कर सकते हैं, सर्विलांस ले सकते हैं, लेकिन क्या ये आई सिर्फ डिजीज़ को लेकर इस्तेमाल किया जा सकता है? क्या हम अपनी आ, मिट्टी की जांच करवा सकते हैं, कौन सी फसल का हम चुनाव करें, बारिश कब होगी, वेदर फॉरकास्टिंग, क्या इन सब चीज़ों के लिए भी ये एआई एप्लीकेशन इस्तेमाल किया जा सकता है?
नहीं,
जी।
पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि हर एक छोटी प्रॉब्लम के लिए एक डिफरेंट एआई एप्लीकेशन अभी बनाई जा रही हैं।
हम्म। जी।
आगे चल के हो सकता है कि एक ही एप्लीकेशन में बहुत सारी सुविधाएं रहे, बट अभी हर प्रॉब्लम को लेके उसके लिए जो ज़रूरी एआई के एल्गोरिथम्स है या उसके लिए जो ज़रूरी पीछे जानकारी चाहिए वो एकत्रित करके उस पर कार्य हो रहा है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये वाली जो एप्लीकेशन है ये खाली डिजीज़ और पेस्ट के लिए काम करती है एआई डिस्क, जबकि दूसरी एप्लीकेशंस में ज़रूर हम ये सोच सकते हैं कि और दूसरे टेक्निक्स को यूज़ करके स्पेक्ट्रल सिग्नेचर की बात करें तो उसको यूज़ करके हम मिट्टी की गुणवत्ता की जानकारी ले सकते हैं।
जी। हम्म।
तो उसके लिए एक स्पेसिफिक इक्विपमेंट्स भी बनाए गए हैं, किट्स भी बनाई गई हैं।
हम्म। हम्म।
तो AI with other new technologies बहुत सारा कार्य कर रही है और जो इतने क्षेत्र आपने बताए हैं सब में कुछ ना कुछ नया किया जा रहा है।
हम्म। जी। जी, यानी अभी आने वाले समय में ये देखना भी संभव होगा और ये देख हमें भी देखने को मिलेगा कि हम एआई के ज़रिए इन तमाम चीज़ों का फ़ायदा उठा सकते हैं। प्रदीप गुप्ता जी का रुख करते हैं। प्रदीप जी, आज जिस तरीके से डॉक्टर सुदीप जी ने बताया कि यहाँ पर नब्बे फीसदी हमें रिजल्ट सही मिलेंगे, लेकिन बात जब हम खेती किसानी क्षेत्र की करते हैं तो बहुत मेरे हिसाब से बहुत संवेदनशील है, क्योंकि किसान भाई अपनी पूरी ज़िंदगी की कमाई दिन रात एक कर कर अपने खेतों में लगन से मेहनत करके अपनी फसल को उगाते हैं और या यूँ कहें कि भविष्य की फसल को उगाते हैं। ऐसे में अगर 10% का रिस्क ले रहे हैं एआई के ज़रिए हम, तो क्या वो 10% का रिस्क उस किसान के लिए जीने मरने का सवाल नहीं हो जाता है? या फिर किसान भाई इस 10% को नेगलेक्ट करके नब्बे फीसदी के जो परिणाम, सुखद परिणाम या फिर यूँ कहें पॉजिटिव रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं, उसके साथ आगे बढ़ें?
पुलकित जी, जैसा आपने बताया 90 परसेंट मान लीजिए वो डिजीज़ का डिटेक्शन की बात कर रहे हैं, 90 परसेंट सक्सेस रेट है और 10 परसेंट के बारे में कॉन्फिडेंट नहीं है कि हम बता पाएंगे सही कि नहीं।
हम्म। हम्म हम्म।
तो वैसे अगर उसका ऑल्टरनेटिव क्या है, किसान खुद ही वो डिजीज़ देखता है, ले जाता है, उसमें जो टाइम लॉस होता है या उसको डिजीज़ की आइडेंटिफिकेशन में टाइम लगता है, तब तक में उसका क्रॉप डैमेज हो गया।
हम्म। हम्म।
तो किसान को खुद भी सोचना है कि कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करके कि अगर हम ये अडॉप्ट कर लेते हैं, ये जो पेस्ट कंट्रोल का बात कर रहे हैं, तो हम उसमें कितना बचा पाएंगे और अगर हम अपने ट्रेडिशनल वे में जाते हैं तब कितना कर पाएंगे।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि ऐसा नहीं कि एआई कोई फैशन है, आप उसको लगा लीजिए और फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा, ज़रूरी नहीं है।
हम्म।
तो इसलिए आपको हर चीज़ में कॉस्ट बेनिफिट तो देखना ही पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
और ये एक बड़ा फैक्टर है पूरे दुनिया भर में, ख़ास तौर पे हमारे देश में जहाँ पर रिसोर्सेज की कमी रहती है, चाहे फाइनेंशियल हो या अदरवाइज़, तो बहुत सोच समझ के इसका हो रहा।
हम्म।
हालांकि एआई की कैपेबिलिटीज़ कहीं ज़्यादा हैं जो हम लोग मैनुअली या ट्रेडिशनल वे में हम लोग कुछ काम करते थे।
हम्म।
तो वैसे अगर देखेंगे तो हम लोग को बहुत सारा बचत उसमें हो जाएगी। और मैं पूरी तरह से कॉन्फिडेंट हूँ कि 90 परसेंट में वो जो सेविंग कर पाएगा वो 10 परसेंट के हिसाब से अगर वो नहीं करता तो ट्रेडिशनल वे में वो जो अपना डिजीज़ डिटेक्शन करता और फिर वो लॉस होता वो कहीं ज़्यादा होता।
हम्म। हम्म।
तो ये एक इशू रहेगा उसके सामने इसको इवेल्युएट करने के लिए।
जी। जी।
तो उस
पुलकित जी, जैसे अभी आपको बताया गया, तो इसको इस हाँ इसको इस तरीके से ना देखा जाए कि रिस्क फैक्टर टेन परसेंट है।
जी सुदीप जी, आप कुछ ऐड ऑन करना चाहते हैं? हम्म।
हम ये बोल रहे हैं नाइन्टी परसेंट एक्यूरेसी से कि मान लो सौ किसानों ने उसका डिजीज़ को अपलोड किया तो नब्बे किसान जो हैं उसका आंसर ले पाएंगे और दस किसान नहीं ले पाएंगे।
हम्म।
पर जो किसान उसका आंसर ले पाएगा वो एक्यूरेसी बहुत अच्छी है, वो उसको पता है कि यही डिजीज़ है, ठीक है, तो उसका अपना पर्सनल रिस्क नहीं है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
सो नब्बे परसेंट एक्यूरेसी का ये मतलब है कि सौ बार अगर हमने वो एप्लीकेशन यूज़ करी अलग अलग जगह पे तो नब्बे बार उसने सही आंसर दिया और दस बार वो आंसर नहीं दे पाई।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो इसमें किसान को अपनी जो लॉस है उसका उतना डर नहीं है।
हम्म।
लेकिन जैसा कि प्रदीप जी ने भी बताया, अगर इसके अगेंस्ट में हम देखें कि उसके पास और ऑल्टरनेटिव्स क्या हैं, तो अभी क्या करता था वो, या तो उसको अपनी खुद जानकारी है, अगर वो डिजीज़ उसके खेत में हर साल आ रही है, बार बार आ रही है, तो उसको पता ही होता है कि कौन सी डिजीज़ है, तो उसका अपना ज्ञान होता है, ठीक है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
या उसको किसान किसान को अपनी ट्रेडिशनल नॉलेज होती है, तो उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है।
हम्म।
तो अगर एआई एप्लीकेशन को अगर वो टेस्ट भी कर लेगा और अपनी अपनी नॉलेज उसके पास है, तो दोनों अगर एक ही आंसर दे रही है तो वो पूरा श्योर हो गया कि हाँ यही डिजीज़ है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
साथ में लेकिन जब उसके उपचार की बारी आएगी तो उपचार के लिए जो आज की डेट में बेस्ट उपचार अवेलेबल है वो एप्लीकेशन बताएगी, तो उसको ये भी पता चल जाएगा, उसमें भी थोड़ा फ़ायदा हो गया।
जी। बिल्कुल।
अब दूसरा केस देखते हैं कि अगर उसको नहीं पता कि मेरे खेत में क्या डिजीज़ आ रही है, अब उसके पास क्या ऑल्टरनेटिव्स है, वो उसको लेके या तो जनरली जो हमारे देश में होता है
हम्म। हम्म।
या
वो किसी दुकानदार के पास जाता है जो पेस्टिसाइड या फंजीसाइड ये सब बेचते हैं।
बिल्कुल।
अब वो जो दुकानदार है वो कितना जानकार है उस पर्टिकुलर डिजीज़ को आइडेंटिफाई करने का,
हम्म।
राइट,
हम्म।
उसका आप और हम समझ सकते हैं कि बिल्कुल ही कोई सही आंकड़े नहीं है।
हम्म।
तो यहाँ तो हम एक आंकड़ा बोल रहे हैं कि नब्बे प्रतिशत, लेकिन वहाँ तो हो सकता है कि वो बिल्कुल ही अपना फ़ायदा देखते हुए गलत ही चीज़ बोल दे कि आप इसको लेके कर दो।
हम्म।
तो रिस्क एलिमेंट जो है वहाँ ज़्यादा है, ना कि एआई को यूज़ करने में।
एआई को यूज़ करने में।
हम्म। जी, तो रिस्क एलिमेंट्स को कैसे आप मैनेज कर सकते हैं और इसके अंदर जो संशय आपके अंदर है या फिर जो दर्शक हमारे या किसान भाई देख रहे हैं कि अगर उनके मन में सवाल है कि हम क्यों इसके तरफ बढ़ें, या फिर इस तरह के जो सवाल जो डॉक्टर साहब से हमने जानने की कोशिश की, इस तरह के सवाल आपके मन में हैं, तो अब इसका जवाब भी आपको मिल गया है। आप इन समस्याओं का समाधान पाकर भी आप आगे बढ़ सकते हैं। चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे अपने खास मेहमानों से, लेकिन उससे पहले यहाँ वक्त हो गया एक और छोटे से ब्रेक का। आप बने रहें, देखते रहें कार्यक्रम विचार विमर्श।
फ्रीडम फाइटर्स की कहानियां दिखाएंगे दूरदर्शन पर हर रविवार सुबह 11 बजे क्रिश, ट्रिश और बाल्टी बॉय।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। कार्यक्रम विचार विमर्श देख रहे हैं आप। एआई की भूमिका कृषि के क्षेत्र में कितनी महत्वपूर्ण है और आने वाले समय में क्या बदलाव देखने को मिलेंगे, इस पर हम बात कर रहे हैं। प्रीति जी का एक बार फिर से रुख करते हैं। प्रीति जी, तमाम बातें हमने कही, उसका आपने बातों को सुना भी। अगर हम बात करें एआई की इन एग्रीकल्चर सेक्टर और फिर बाकी सेक्टर्स की बात करें, साथ ही आपने कुछ बड़े टर्म्स का इस्तेमाल किया था अपने पिछले वक्तव्य में।
या
अगर हम बात करें अपने देश के तमाम उन किसानों की जो उन टर्म्स से वाकिफ़ नहीं हैं, उनके लिए एआई तो बहुत बड़ी चुनौती है ही। साथ ही साथ अगर हम आ, आ, बाकी सेक्टर्स से एग्रीकल्चर सेक्टर्स में एआई को कंपेयर करें तो आप उस बातों से कितना सहमत हैं, कितना परिवर्तन आप देखने को मिलता है आपको?
देखिए, टेक्नोलॉजी हमारे एग्रीकल्चर में वर्सेस टेक्नोलॉजी, एआई को थोड़ा सा रिलेट करते हैं टेक्नोलॉजी से कि कंप्यूटर कंप्यूटराइजेशन का कितना अडॉप्शन हो गया है एग्रीकल्चर में।
हम्म।
So AI is basically automation.
hmm.
एक प्रोसेस होता है, जैसे कि अभी प्रदीप जी ने और डॉक्टर मारवा ने बताया कि you know उसने अपनी क्रॉप कैसे, उसकी डिजीज़ कैसे आइडेंटिफाई करी, उसने फ़ोटो ली, वो फ़ोटो वो लेकर गया किसी you know crop protection की दुकान पे uh, या फिर किसी केवीके के सेंटर पे कि भाई कौन सी डिजीज़ है, या अगर उसकी खुद की इंटेलिजेंस है कि वो आइडेंटिफाई कर सकता है।
जी। हम्म।
अभी क्या वो पूरा सिस्टम, वो पूरा प्रोसेस रिप्लेस हो गया है एक एप्लीकेशन से, एक कंप्यूटरीकृत एप्लीकेशन से या एक मोबाइल के एप्लीकेशन से, जहाँ पे उसने वो फ़ोटो अपलोड कर दी, उधर से एक असिस्टेंट, एआई असिस्टेंट जिसको हम बोलते हैं, या एक एप्लीकेशन ने उसको बता दिया कि डिजीज़ ये हो सकती है, वेरी लाइकली डिजीज़ ये हो सकती है।
हम्म। हम्म।
तो उसका जो ये पूरा समय था वो पूरा कम हो गया। अब इसी का एक उदाहरण या इसको इसकी एनालॉजी सेट करते हैं हम कि कंप्यूटरीकृत कृषि के और कौन-कौन से क्षेत्रों में हुआ है।
जी।
बाकी इंडस्ट्रीज़ पे अभी हम आएंगे, पहले मैं कृषि से रिलेट करना चाहूँगी। पहले शुगर के शुगर मिल्स जो होती थी, गन्ने का पेमेंट करती थी, वो बहुत मैनुअल होता था, पर्ची कटती थी, ये हो गया वो हो गया। अभी क्या वो पूरा सिस्टम एक तरह से उसकी एप्लीकेशंस बन गई हैं, पूरा एक डेटाबेस तैयार हो गया है, किसका कितना गन्ना है, कौन सा खेत है, पूरी लिंकेज सेट हो गई है।
हम्म।
सो आज की डेट में एक अहेड इंफॉर्मेशन वो गवर्नमेंट के पास होती है, वो किसान के पास होती है कि कितना गन्ने की कितनी आवक हो सकती है, कितना बजट एलोकेट करना है। सिमिलरली फर्टिलाइजर्स का, डीबीटी स्कीम से लेकर बाकी सारी। सो ये है टेक्नोलॉजी का इंटरवेंशन। अब उन अब टेक्नोलॉजी भी प्रोसेस वाइज काम करती है, तो प्रोसेस को कितनी एफिशिएंट कर दिया गया है, कितना ऑटोमेट कर दिया, वो टाइम जो लैग था, वो डिफरेंस जो जितना वो समय बर्बाद करता था उस डिजीज़ को आइडेंटिफाई करने में दुकान वाले के पास, अभी यहाँ पे क्या किया है, वो जो एक्सपर्ट केवीकेज में होते थे जो उसकी डिजीज़ आइडेंटिफाई करके बताते थे, उसको रिप्लेस कर दिया एक एप्लीकेशन ने।
हम्म। जी। हम्म।
सो आई थिंक टेक्नोलॉजी का इंटरवेंशन एग्रीकल्चर में बहुत फास्ट फॉरवर्ड है, काफ़ी हद तक हो गया है।
हम्म।
डीबीटी स्कीम कंप्लीटली टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजिफिकेशन है। आप शुगर केन या कोऑपरेटिव्स या एफपीओज को मैनेज करना, केसीसी सबसे बड़ा एग्जांपल, केसीसी क्रॉप का इंश्योरेंस, ये पूरा टेक्नोलॉजिफिकेशन है।
जी।
सो, काफ़ी हद तक बहुत एक वास्ट इम्प्लीमेंटेशन टेक्नोलॉजी का अलग अलग डोमेन्स में, कृषि में ऑलरेडी हो चुका है।
हम्म।
अभी एक कलेक्टिव लेवल पे हुआ है, एक ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे हुआ है, फार्म लेवल पे अडॉप्शन की बात हम अब कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारे at a country level, at a at a at a organisational level, at a you know एक क्यूमुलेटिव लेवल पे हम ऑलरेडी उसको रोल आउट कर चुके हैं।
जी।
अभी क्या है, प्लॉट लेवल की जो इंटेलिजेंस है वो फार्मर को अवेलेबल। सो वो जो डेटाबेस, जो डाइसेक्शन, जो एक तरह से कैडेस्ट्रल मैपिंग कह सकते हैं, प्लॉट लेवल पे अवेलेबिलिटी फार्मर को कैसे करानी है, उसका रोल आउट इस फेज़ में हो रहा है।
बिल्कुल।
जैसे कि हमने सुना कि you know अभी वो डिजीज़ आइडेंटिफिकेशन से शुरू कर रहा है, बाकी सॉइल की गुणवत्ता जानने के लिए, सॉइल हेल्थ जानने के लिए हम स्पेक्ट्रल सिग्नेचर या हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट इमेजरी का कैसे यूज़ कर सकते हैं।
हम्म।
सो, बहुत बड़ा कोई गैप हमारा एग्रीकल्चर में टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन को लेकर रह नहीं गया है।
हम्म।
Bits and pieces, not really bits and pieces, देखा जाए तो फंक्शनल वाइज वो फर्टिलाइज़र का डिस्ट्रीब्यूशन से लेकर क्रॉप इंश्योरेंस का डिस्ट्रीब्यूशन से लेकर और केसीसी और फार्म लोन के डिस्ट्रीब्यूशन से लेकर और you know गन्ने गन्ने का पेमेंट सेटलमेंट तक काफ़ी हद तक हो चुका है। इस सबको कैसे इंटीग्रेट करके सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस को फार्मर के लिए अवेलेबल कराना है, जिससे कि वो खुद लॉगिन पर कर पाए।
जी।
अभी क्या है, फार्मर को गन्ने का कितना पेमेंट करना है, कितना फर्टिलाइज़र देना है, ये एप्लीकेशन अवेलेबल है उस ऑर्गेनाइजेशन को जो उस पर्टिकुलर फील्ड में डील कर रही है।
बिल्कुल।
फार्मर नहीं देख पाता कि उसके गन्ने की कितनी उपज हो सकती है या उसको कितना you know insurance मिल सकता है, तो वो डेटाबेस फार्मर को अवेलेबल कराना है, वो एक एप्लीकेशन के थ्रू कराना है, प्लॉट लेवल पे अवेलेबल कराना है।
बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म।
उसके साथ हम उसको क्या इंफॉर्मेशन और दे सकते हैं, you know जैसे कि अभी हमने बात करी you know खेती, सॉइल की हेल्थ की जानकारी दे सकते हैं या क्रॉप की डिजीज़ की आइडेंटिफिकेशन की।
हम्म।
सो, इसमें हमारी कोशिश, जो ओवरऑल सरकार की कोशिश या पूरे इकोसिस्टम की कोशिश ये है कि जो मैनुअलिटी है सिस्टम में, जो किसान की जो डिपेंडेंस है लेबर के ऊपर या उसकी खुद की you know जैसे पहले वो हल पे डिपेंड करता था जुताई करने के लिए, अभी क्या मैकेनाइजेशन, ट्रैक्टर आ गया है।
हम्म। जी।
सिमिलरली अभी उसकी जो डिपेंडेंस है कि वो फसल को लेकर जाए या फसल का कोई लीफ लेकर जाए केवीके पे या उस दुकान वाले पे, वो पता करने के लिए डिजीज़ कौन सी है, वो कट डाउन होके एक एप्लीकेशन तक आ गई है।
जी, यानी इसको एक शॉर्टकट दे दिया गया है।
पहले हम बैंक या एब्सोल्युटली या
कुल मिलाकर प्रीति जी, अगर आपकी बातों से समझा जाए कि पहले किसान भाई केवीके जाते थे अपनी फसल को लेकर, उस सैंपल को लेकर, वहाँ जांच होती थी, रिपोर्ट आती थी, दो दिन तीन दिन लगते थे, रिपोर्ट आने के बाद उसको समाधान बताता था।
yes. right yup
लेकिन अब इसको इतना आसान कर दिया गया कि आप अपने खेत में खड़े होकर उस क्रॉप का फोटो खींचिए और तुरंत हाथ के हाथ आपकी आपकी समस्या का समाधान होगा और आप अपने खेत में उस प्रकार के समाधान का इस्तेमाल करके अपनी फसल को सुरक्षित कर सकते हैं।
absolutely yes.
तो कुल मिलाकर आसान भाषा में अगर हम समझें कि एआई का उपयोग इस कृषि के क्षेत्र में इस प्रकार से किया जा रहा है।
hmm
सुदीप जी का मैं रुख करता हूँ। सुदीप जी, अब मैं क्योंकि समय समाप्ति को इशारा कर रहा है, मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि आप हमारे दर्शकों को, हमारे किसान भाइयों को उस एप्लीकेशन के बारे में थोड़ा विस्तार से बताइए, कहाँ से डाउनलोड करें, क्योंकि आप एक बार पहले भी बता चुके हैं, मैं दोबारा से कहूँगा कि आप बताएं, और कैसे रजिस्टर्ड करें, कौन-कौन सी क्रॉप्स उसमें देख सकते हैं, और क्या वो जो एप्लीकेशन है ए वाई वाली, वो उनके समाधान भी उनको हाथ के हाथ उसमें बताएगी।
जी, मैंने जैसे पहले बताया कि गूगल प्ले स्टोर पे जो एंड्रॉयड फ़ोन है उस पर ये उपलब्ध है।
हम्म। हम्म।
एक और ऐप है एन पी एस एस, जो नेशनल पेस्ट सर्वेलेंस सिस्टम है, ये भी यही कार्य करती है, दोनों आपस में समन्वय भी करती है।
हम्म। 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 जी।
तो ये दोनों ऐप्स जो हैं अवेलेबल हैं और इनके ज़रिए आप सिंपल इसमें लॉगिन करना पड़ता है, अपना बताना पड़ता है कि आपका नाम क्या है, आपका कौन सा गांव है, कौन सा प्रदेश है, और उसके बाद आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और बहुत सिंपल सा इसका इंटरफेस है, खाली एक बटन दबा के आपको फ़ोटो खींचनी है, या अगर आप पहले से फ़ोटो खींच के ला चुके हैं अपने आपके मोबाइल फ़ोन में अवेलेबल है गैलरी में, तो उसको भी अपलोड कर सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और आप एक सबमिट करेंगे और नेक्स्ट आपको डिजीज़ का नाम और उसकी सारी जानकारी मिल जाएगी। ये बहुत सिंपल सी एप्लीकेशन दिखती है इसका फ्रंट एंड के लिए अगर किसानों की बात करें, बट अगर इसके बैक एंड में जाए तो इसमें काफ़ी एडवांस एआई के एल्गोरिथम्स लगे हुए हैं।
जी। हम्म।
इसको बनाने में जो हमें मेहनत लगी वो काफ़ी तीन से चार साल लगे और खाली हमारे संस्थान द्वारा नहीं बल्कि काफ़ी जो लगभग 11 से 12 कृषि विश्वविद्यालय हैं उनके एक्सपर्ट्स से जानकारी लेके एक डेटाबेस पहले बनाया गया जिसमें बहुत सारी फ़ोटोज़ को इकट्ठा किया गया लाखों की तादाद में और उन सब के ऊपर एनालिसिस करके उसको फीड करके फिर उस एप्लीकेशन को बनाया गया।
जी। हम्म। हम्म। जी। जी, तो यानी कि बहुत मेहनत से हमारे किसान भाइयों की सेवा में पहले से ही आईसीआर और अगर बात करें केवीके के तमाम वैज्ञानिक आप लोगों की सेवा में दिन रात लगे रहते हैं और इन्हीं वैज्ञानिकों की मदद से ये संभव हो पाया है कि आज हमारा किसान और हमारा कृषि क्षेत्र देश भर में न केवल और बल्कि दुनिया भर में देश का डंका बज रहा है, कृषि क्षेत्र का डंका बज रहा है और हम दुनिया भर में एक फूड सेफ्टी सिक्योरिटी की बात करें तो अपना डंका बजा रहे हैं, अपना नाम कर चुके हैं और इन्हीं सब की मदद से ये एप्लीकेशन भी आपकी सेवा में लाई गई है।
तो।
किसान भाई केवीके के चक्कर जो लगाते थे उनको निजात लाने के लिए, उनसे उन समस्याओं से निजात पाने के लिए इस एप्लीकेशन को आपकी सेवा में लाया गया है। आप इस एप्लीकेशन को डॉक्टर सुदीप द्वारा बताए गए तमाम स्टेप्स को फॉलो करके आप एप्लीकेशन को फ़ोन में डाउनलोड करिए और आपकी जो क्रॉप है या आपकी जो फसल है उसमें किसी भी तरीके के जो कीट लग रहे हैं या रोग लग रहे हैं उनसे समस्या का समाधान आप पा सकते हैं और अपनी फसल को सुरक्षित कर सकते हैं। तो आज के विचार विमर्श के कार्यक्रम में इस एप्लीकेशन के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी और एआई से कैसे कृषि के क्षेत्र में बदलाव लाया जा सकता है, कम समय में अच्छे समाधान आपके दरवाजे तक आप तक पहुंच सकते हैं, एक क्लिक के जरिए आप अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं, इसके बारे में हमने आपको जानकारी पहुंचाई है। डॉक्टर सुदीप जी, आप कीमती समय निकालकर स्टूडियो में आए, आपका बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम महत्वपूर्ण जानकारी साझा करने के लिए। प्रीति जी, आपका भी बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। प्रदीप गुप्ता जी, आपका भी बहुत शुक्रिया। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। बहुत महत्वपूर्ण वक्तव्य आप तीनों ने हमारे किसान भाइयों के लिए साझा किए। उम्मीद करते हैं तमाम जानकारी हमारे किसान भाइयों के काम आएंगी और समय पर उनका लाभ उठा पाएंगे। विचार विमर्श के आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। हमारे इस कार्यक्रम से जुड़े हुए कोई भी जानकारी या कोई भी सुझाव आप हम तक पहुंचाना चाहते हैं तो आप हमारी ईमेल आईडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए। हमारी ईमेल आईडी है Vichaar Vimarsh शून्य आठ at the rate of Gmail dot com. इस ईमेल आईडी पे अपने सुझाव और अपने कोई भी सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। आपके सुझाव और आपके सवालों का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है और आपके सुझाव और आपके सवालों का हम इसमें इम्प्लीमेंट भी करते हैं, हमारे कार्यक्रम को और बेहतर करने में काफ़ी मददगार साबित होता है। इसके साथ ही आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। फिर से हाजिर होंगे आज ही के दिन इसी समय इसी चैनल पर नए विषय के साथ, नए मेहमानों के साथ, नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आप बने रहें DD Kisan के साथ और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।